जीबन में जोस के साथ होस की उसी प्रकारा वसकता है जैसे अरजुन के साथ श्री क्रिश्न की गुरू और सड़क दोनों एक समान होते हैं खुद वही रहते हैं पर दूसरों को मंजिल तक पहुचा देते हैं आप चाकर भी अपने प्रती लोगों की धारना को नहीं बदल सकते हैं इसलिए शुकून से अपनी जिन्दगी जिये और खुश रहें कोशिस आकड़ी साथ तक करनी चाहिए मंजिल मिले या तजुरबा चीजे दोनों ही नयाब है आप जिस पर आक बंद करके भरोसा करते हैं अक्सर वही आपकी आँखे खोल जाता है अच्छा दिखने के लिए नहीं बलकि अच्छा बनने के लिए जियो जितने दिन जिन्दगी को आपने खुल कर जी लिया वही द दिन आपके हैं बाकी दिन तो सिर्फ कालेंडर की तारीखे हैं कहते हैं कि बगत सारे घाओ वर देते हैं पर सच तो यहीं है कि हम दर्द के साथ जीना सीख जाते हैं अच्छे बनों लेकिन इतने भी मत बनों कि दुनिया आपकी अच्छाई का गलत फाइदा उठा ले हर इ एक जो सोचते हैं लेकिन करते नहीं और दूसरे वो जो करते हैं लेकिन सोचते नहीं पर आप तीसरे बनो और सोच समझ कर काम करो अगर लोग सिर्फ जरूरत पर ही आपको याद करते हैं तो उन्हें गलत मत समझिए क्योंकि आप उनकी जिंदगी की गोरोसनी की किरन हैं ज तो उन्हें सिर्फ अंधेरों में ही दिखाई देती है। इज़त हमेशा इज़तदार लोग ही करते हैं। जिनके पास खुद इज़त नहीं है, वो किसी दूसरों को क्या इज़त देंगे। कोई आपको ना समझे तो चिंता मत करिए। क्योंकि अच्छे लोग और अच्छी किताबे हर किसी को समझ नहीं आती। उस बेक्ती पर कभी विश्वास मत करना, जो तुमें दूसरों को राज बताता हो। अच्छे चेहरे का प्रभाब कुछ समय का होता है, पर अच्छी सोंच और सुन्दर मन का प्रभाब पूरी जिंदगी होता है। सुन्दरता मन को अकर्शित करती है। लेकिन एक अच्छा चरीत्र हिर्दय जीत लेता है। जिंदगी में दो इंसान जिंदगी को नई दिशा दे जाते हैं। एक वो जो मौका देता है और एक वो जो धोखा देता है